तो दोसतो अगर आपको भी जानना है कि अपको अपनी बाइक घैसे होता है किस तरीके से लगाया जाता और दिखने वह तो और और यह सारी बातों गया है तो आझ कई विडियो आपके काफी काम आने वाल है क्योंकि आज इस वीडियो में मैं अपने हीरो इग्नाइटर में रियर वील का ब्रेक्शू लगवाने जा रहा हूं दोस्तों सो वल्कम बैक टू दीजिस प्रकाश महंत और वाचिंग प्रकाश महंत व्लॉक्स तो दोस्तों अगर आज के वीडि करें सर्च करें प्रकाश महंत और मैंने काफी सारी गाडियों के भी रिव्यू कर रखे हैं अब प्लीज मेरे इस चैनल प्रकाश बडॉक्स पे और वीडियोस को देख लिजीगा हो सकता है कि मेरे बाकी सारी वीडियोस आपके कुछ काम आ जाए और मेरा एक और च्डियों आप सभी तक पहुंचाता हूं तो प्लीज मेरे उस वीडियो को भी देख लीजेगा तो चलिए इस वीडियो को आप शुरू करते हैं विदाउट वेस्टिंग टाइम तो दोस्तों यह रेख सकते हैं यह ब्रेक्शू जिसे की आप अभी देख रहे हैं हमारी गाड़ी का जो 120 रूपीज का यह ब्रेक्शू ओरिजनल हीरो का जैनुइन प्रोड़क्ट है स्पेर पार्ट है जैनुइन हीरो का रेट कर इसकी पॉलेथीन आप नीचे देख रहे होंगे जमीन पे जैनुइन प्रोड़क्ट है तो यह देख सकते हैं यहां पर कुछ इस तरीके से इसे ल स्टृरत नहीं है अगरे सिर्फ इसका जो ड्रेक्श्य करवारा है क्योंकि अभी इसको घ्रियर वील को क्योंकि बाकि सारी चीजेंगे तो हो चुके दोस्तों तो बस इतना ही रहता है और इसका जो चार्ज था वो 120 रुपीज का आया जो ब्रेक्शू का प्राइस था जैन्मीन प्रोडक्ट है हीरो का और जो लेबर चार्ज था उन्होंने मुझसे 40 रुपीज लिया इसे फीट करने का तो आप प्लीज इसे अगर फ बहुत जरूरी हित्सा होता है दोस्तों टायर के बल्बूते पर ही गाड़ी चलती है इसलिए ब्रेक्श पे मैं कोई भी कॉम्प्रोबाइस नहीं करता इसलिए जैन्मीन प्रोड़क्ट ही मैंने इसके ब्रेक में लगवाया है दोस्तों तो चलिए आज की वीडियो में मिल